Welcome all the viewers to this lecture series Question and Answer on Land Laws. आप सभी श्रोताओं का आज के व्याख्यान में स्वागत है। कुछ दिन के अंतराल में बहुत सारे प्रश्न व्हाट्सएप पर मेरे पास आए हुए हैं। आज उन सभी व्हाट्सएप प्रश्नों का मैं उत्तर देना चाहूँगा और कुछ यूट्यूब पर भी पुराने प्रश्न बच गए थे, उसमें से कुछ बचा हुआ प्रश्न का भी उत्तर दूंगा। तो मैं सबसे पहला प्रश्न लेता हूँ। श्री राम सिंह, ये छात्र है। इनका कहना है कि गैरमजरूआ जमीन खरीदा है, जो विक्रेता है उसका जमाबंदी में नाम है और रसीद भी कटता है, लेकिन म्यूटेशन के लिए जब दरखास्त दिया तो अंचल अधिकारी ने इनका म्यूटेशन रिजेक्ट कर दिया। तो ये हमसे मार्गदर्शन मांग रहे हैं। देखिए, इसमें मार्गदर्शन की कोई बात नहीं है। अगर आप म्यूटेशन का एप्लीकेशन स्वयं दिए हैं, कोई वकील के मार्फत से नहीं दिए हैं, तो आप स्वयं अपने दस्तखत से डीसीएलआर के यहाँ आप अपील दायर कर सकते हैं। वो रिजेक्शन के अगेंस्ट में डीसीएल का यहाँ अपील होता है। अगर आप सक्षम नहीं हैं तो आप किसी स्थानीय अधिवक्ता से मिल करके अपील फाइल कर दीजिए। अपील फाइल करने का समय तीस दिन ही रहता है। तीस दिन के बाद आपको जो डिले होगा उसको माफ़ी का दरखास्त देना पड़ेगा और थोड़ा खर्चा बढ़ेगा। इसलिए आप जल्द से जल्द अपील फाइल कर दीजिए, आप, आपका रसीद कट जाएगा। चूँकि आपके विक्रेता का रसीद कट रहा था, उनका नाम रजिस्टर टू में या जमाबंदी में था, इस कारणवश वो रैयती ज़मीन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। कभी गैर मजरूआ मालिक रहा होगा, यानी कि ज़मींदारी के समय रहा होगा, और ज़मींदार ने किसी रैयत को दिया होगा, जिस रैयत को दिया उस रैयत ने आपको बेचा, या उस रैयत से जो खरीदा वो बेचा, या उस रैयत का वारिस ने बेचा, ये सब पता चल जाएगा। जो आपके पूर्वज का द्वारा खरीदारी किया हुआ ज़मीन है, सेल डीड, उस सेल डीड यानी कि केवाला या वसीका उसको कहते हैं, उसमें लिखा हुआ होगा कि कैसे किससे खरीदे या ज़मींदारी के समय में क्या था, सारी बातें पहले वाली उसमें लिखी हुई रहनी चाहिए, जैसा कि पुराने कातिब लोग लिख दिया करते थे। आज भी जो होशियार कातिब लोग हैं, डीड राइटर, वो लोग लिखते हैं, लेकिन कुछ लोग नए लोग नहीं भी लिखते हैं। एक बार प्रयास करके देख लीजिए। अगर अब तक आपने अपने आवेदन में वो सब बात नहीं लिखा है तो डीसीएलआर के यहाँ जो अपील आवेदन दीजिएगा उसमें वसीका का जो मजमून है उसके आधार पर आवेदन में अपना ग्राउंड बना सकते हैं। आप स्वयं फाइल कीजिए या अधिवक्ता के मार्फत से फाइल कीजिए। दूसरा प्रश्न है अजय यादव। अजय यादव कहाँ से लिखते हैं, इन्होंने नहीं लिखा है। इनका आदेश है, इनका प्रश्न है कि कमिश्नर का आदेश इनके विरुद्ध हो गया है और कमिश्नर साहब गया के हैं, तो इन्होंने व्हाट्सएप पर जब प्रश्न पूछा था उसका मैंने रिप्लाई भी दे दिया था, फिर भी लगता है रिप्लाई से ही संतुष्ट नहीं हुए और बार बार प्रश्न करते हैं कि हमने जवाब दिया था कि कमिश्नर के विरुद्ध जब भी होगा तो बीएलटी में होगा, वो पटना ही आना पड़ेगा। फिर उन्होंने प्रश्न किया कि गया के कमिश्नर का पटना, शायद उनके दिमाग में हो कि गया का आदेश है तो पटना कैसे होगा। तो बिहार लॉ ट्राइब्यूनल जो है पूरे बिहार राज्य के लिए है, बिहार राज्य के किसी भी कोने से केस यहाँ आवेगा। जैसे हाई कोर्ट पूरे बिहार राज्य के लिए है, बिहार राज्य के किसी भी कोने का कोई भी व्यक्ति हो जो हाई कोर्ट के क्षेत्राधिकार का केस होगा तो उसको हाई कोर्ट आना पड़ेगा, यानी कि पटना आना पड़ेगा। आप चाहिए कि गया में हम केस करें, कोई वकील के पास जाइएगा, अनजाना वकील आपको गया में कोई उल्टा सीधा केस करा देगा, आपका केस खराब हो जाएगा, आप पैसा खर्च हो जाएगा, समय बर्बाद हो जाएगा, फिर अंत में आपको पटना ही आना पड़ेगा। इसलिए बेहतर है कि आप पटना में अगर किसी वकील से आपका संपर्क है तो आप उनसे संपर्क कीजिए। अगर वो अच्छे जानकार वकील हैं तो आपको सफलता मिलेगी। लेकिन आजकल ये भी दिक्कत हो रहा है कि रेवेन्यू का और सिविल का जानकार वाले वकील लोग कम मिल रहे हैं। इसलिए अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप सीधे आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। पटना आइए, आकर के हमसे मिलिए, आपका जो प्रॉब्लम है उसका समाधान हो जाएगा। उसके बाद फिर इन्होंने सवाल बदल दिया। जब मैंने व्हाट्सएप पर जवाब दिया इनको, फिर इन्होंने प्रश्न किया था कि पटना जाना पड़ेगा, तो पटना तो आना ही पड़ेगा। दूसरा इन्होंने सवाल किया कि सिविल कोर्ट में केस होगा कि नहीं। सिविल कोर्ट में अपील नहीं होता, ये आप जानिए। सिविल कोर्ट में सिर्फ टाइटिल मुकदमा होता है। कोई व्यक्ति अपने टाइटिल के आधार पर सिविल कोर्ट में जाता है, तो आपका टाइटिल तो कोई चैलेंज नहीं किया है, तो आप क्यों अपने से सिविल कोर्ट में जाके आप मामला उलझाना चाहते हैं? इसी को कहते हैं आ बैल बुझे मार, अपने आप मुसीबत लेना। अगर आपके शौक है सिविल कोर्ट में केस लड़ने का तो जा सकते हैं। सिविल कोर्ट को भी पावर है, ऐसा नहीं है कि पावर नहीं है। सिविल कोर्ट में पहले आपको टाइटिल डिक्लेयर करना पड़ेगा, अपना पोजीशन कंफर्म करना पड़ेगा, तब अंचल अधिकारी के ऑर्डर को या कमिश्नर के ऑर्डर को आपको चैलेंज करना पड़ेगा। तो उसमें कोर्ट फीस भी आपको लगेगा और खर्चा भी ज़्यादा होगा, इसलिए आप सोच लीजिए। अब दूसरा प्रश्न, इसके बाद जब व्हाट्सएप पर रिप्लाई दे दिए तो इसके बाद इन्होंने प्रश्न किया है, अंतिम प्रश्न है इनका, बंदोबस्ती और दान क्या एक ही है या अलग अलग चीज़ है? इसका भी मैंने रिप्लाई दे दिया था व्हाट्सएप पर कि दोनों दो चीज़ है। बंदोबस्ती का मतलब होता है, कई बार मेरा पुराना लेक्चर है, आप उस पर जाकर के सुनिए अजय जी, कई बार बता चुके हैं, एक ही बार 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 बताते हैं कि बंदोबस्ती को अंग्रेजी में बोलते हैं सेटलमेंट। तो अगर कोई जमींदार खेती के भूमि को किसी को सेटल करता है तो वो रैयती भूमि होता है, वो रैयत माना जाता है और खेती करता है, खेती करने के बाद लगान देता है तो उसको भी बंदोबस्ती करते हैं। लेकिन अगर कोई रैयत किसी दूसरे रैयत को खेत जोतने के लिए देते हैं तो उसको भी बंदोबस्ती कहते हैं, ठीका या पट्टा। तो ये बंदोबस्ती, ठीका, पट्टा, मुकर्ररी सब लीज होता है या किराया पर देना, चाहे तो वो रकम नकदी में हो या उपज में ले तो ये ठीका पट्टा होता है। तो बंदोबस्ती में सिर्फ ये होता है कि एक मालिक होता है और दूसरा एक रैयत होता है, यानी कि बंदोबस्तदार या किराएदार होता है। उसको किसी खास अवधि के लिए या परमानेंट दिया जा सकता है और उसके एवज में वो लगान या किराया उसको देता है, मूल मालिक जो होता है उसको देता है। तो दान दूसरी चीज़ है। दान है कि हमारे पास कोई वस्तु है, वो चल संपत्ति हो या अचल, हम आपको दान दे दिए, तो दान दे दिए तो जिस समय दिए उसी समय से हमारा अधिकार खत्म हो गया और आप उसके मालिक हो गए और सदा सर्वदा के लिए हो गए। उसमें आपको दान देने वाले के प्रति कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, आपका कोई उत्तरदायित्व नहीं है। जबकि बंदोबस्ती में आपका उत्तरदायित्व है कि जो आपको बंदोबस्त किया है उसको लगान देना, या जो उपज है खेती का है तो अगर उपज पर हुआ है तो उपज का जो भाग तय हुआ है वो देना, या जो फिक्स्ड अमाउंट है, मान लीजिए कि एक बीघा में पाँच सेर आपको देना है तो हर बीघा में पाँच सेर जो भी फसल होगा उसमें आपको देना है, जैसा अगर तय हुआ तो आपस के स्थिति पर जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो एग्रीमेंट होता है, जो सहमति बनती है उसके आधार पर होता है। उसके बाद का प्रश्न है सूरज कुमार मनेर, ये तो लिखते हैं अपने ऊपर में कि हम कॉमन सिटीजन हैं और बाद में लिखते हैं हम सिविल सर्वेंट हैं। तो सिविल सर्वेंट है किस पद पर है, कहाँ है, ये सब नहीं पता चलता। फिर भी जो भी हो, आपका प्रश्न बहुत कॉम्प्लेक्स है। पहला चीज़ इन्होंने तो हमको धन्यवाद भेजा है, तो मैं भी धन्यवाद का जवाब इनको धन्यवाद से व्हाट्सएप पर दे दिया था और आज फिर भी धन्यवाद देते हैं धन्यवाद के लिए। अब इनका कहना है कि इनकी माँ ने 25 डिसमिल ज़मीन खरीदा था, जबकि विक्रेता का 20 डिसमिल ज़मीन था। और जब इन्होंने म्यूटेशन में अप्लाई किया तो ऑब्जेक्शन में ये बात आया कि उसके पास बीस डिसमिल ज़मीन था, आप 25 डिसमिल खरीदे तो आपका म्यूटेशन कैसे होगा, जबकि रजिस्टर टू में भी उनका बीस डिसमिल लिखा हुआ है। इनका म्यूटेशन रिजेक्ट हो गया। फिर उन्होंने ये भी लिखा था कि डी सी एल आर अथी अंचल अधिकारी के यहाँ कोई दलाल है, मिडिल मैन है, जो इनसे बीस हज़ार रुपया घूस मांगता है, तो घूस के बारे में हमसे राय लेना चाहते। तो मैंने उसका रिप्लाई दे दिया था कि ये सब मेरा काम नहीं है घूस देने का, कानूनी हिसाब से काम कीजिए। जबकि इनका कहते हैं, आगे बताते हैं कि इनका सर्वे खतियान में, नक्शा में और बंटवारा के कागज़ में 25 डिसमिल ही है और रसीद ही 25 डिसमिल का कट रहा है। तो जब ऐसी स्थिति है तो अंचल अधिकारी ने जानबूझ के बेईमानी के लिए या बेईमानी के नीयत से इनका रिजेक्ट कर दिया, उसका ऑर्डर इलीगल है। इसलिए आप उस ऑर्डर के अगेंस्ट में अपील कीजिए डीसीएलआर के यहाँ, अगर स्वयं कर सकते हैं तो ठीक है। डीसीएलआर को आपने शिकायत किया था, शिकायत करने से क्या होगा, आप कानून में लिखा हुआ है कि बाज़ाब्ता अपील फ़ाइल करना है और तीस दिन के अंदर फ़ाइल करना है। म्यूटेशन एक्ट के अंदर आप देखिए, आप अपील फ़ाइल कीजिए, स्वयं कीजिए, अगर नहीं कर सकते हैं तो अपने अधिवक्ता के मार्फत कीजिए और ये सब पॉइंट वहाँ लीजिएगा, आपका अपील अलाउ हो जाएगा। उसके बाद फिर जब इसका रिप्लाई दे दिए इनको व्हाट्सएप पर, तो फिर दूसरा प्रश्न करते हैं कि साठ सत्तर साल पहले इनके पूर्वज ज़मीन खरीदे थे, रसीद इनके पिताजी के नाम से कट रहा है, लेकिन ऑनलाइन में अराजी कम दिखाता है और कर्मचारी इनसे सेल डीड का मांग करता है, सेल डीड नहीं इनको मिल रहा है, तो क्या करें। उसके बाद फिर इनका कहना है कि अब उस सेल डीड नहीं मिलेगा तो हमको क्या करना चाहिए, इसका ही राय चाहते हैं। सेल डीड नहीं मिल रहा है और आपका कहना है कि हमारा खरीदारी सेल डीड से हुआ, तो सेल डीड देना पड़ेगा। अगर सेल डीड नहीं दीजिएगा तो आपका कहना झूठा हो गया, झूठा हो गया तो आपका म्यूटेशन रिजेक्ट हो जाएगा। अब म्यूटेशन क्या कहीं भी जाइएगा तो रिजेक्ट हो जाएगा। एक सौ चौवालीस, एक सौ पैंतालीस में अगर एस डी ओ के यहाँ केस चलेगा तो वहाँ से भी हार जाइएगा, सिविल कोर्ट में टाइटल चलेगा तो वहाँ भी हार जाइएगा, और अगर आप अपील में जाइएगा डी सी एल आर के यहाँ तो वहाँ भी हार जाइएगा। इसलिए आपको सबसे पहले सेल डीड खोजना होगा। सेल डीड खोजने का तरीका ये है कि बेचने वाले का नाम और खरीदने वाले का नाम, ये दो पता होना चाहिए। ये दोनों नाम से आप रजिस्ट्री कचहरी में जा कर के इंडेक्स से वेरीफाई कर सकते हैं। और किस साल में, दो तीन चार साल का अंदाज से, मान लीजिए उन्नीस सौ पचास, साठ, सत्तर, पचास से साठ सत्तर साल आप पहले बोले हैं, तो दस साल का इंडेक्स देख लीजिए। हर साल का इंडेक्स देखने में दो चार पाँच दस रुपया सालाना कुछ फीस तय है, फीस लगता है, उतना फीस जमा कीजिएगा तो इंडेक्स से आपको मिल जाएगा कि किसने किसको भेजा, कब बेचा, डीड नंबर और डेट सब मिल जाएगा। जब वो मिल जाएगा तो उसके बाद आप सर्टिफाइड कॉपी ले लीजिएगा और सर्टिफाइड कॉपी दाखिल कर दीजिएगा तो आपका काम हो जाएगा। इसलिए आपको रजिस्ट्री कचहरी में जा कर के और रजिस्ट्री कचहरी में जो रिकॉर्ड रूम होता है वहाँ पर रिकॉर्ड रूम से आपको इंडेक्स देखना है। इंडेक्स देखने के लिए वहाँ किसी कातिब को पकड़िए और कातिब को बताइए कौन मौजा का ज़मीन है या खाता प्लॉट नंबर क्या है वो बता दीजिए। बेचने वाले का संभावित नाम और खरीदने वाले का संभावित नाम जो आपको याद है वो, और साल दो तीन चार पाँच साल दस साल दो साठ सत्तर साल के अंदर में आता है, जोड़ करके उसको बता दीजिए तो अंदाज पर वो खोज देगा। इसके बाद का प्रश्न है अजय सिंह। अजय सिंह औरंगाबाद से लिखते हैं, ये हैं टीचर हैं। इन्होंने प्रश्न किया है कि रेंट रोल क्या होता है और रेंट रोल पर वीडियो बनाइए, और धन्यवाद भी उन्होंने दिया है। और फिर ये भी पूछा है कि रसीद का कोई वैल्यू है कि नहीं।
सर्टिफाइड कॉपी रेंट रोल का कहाँ मिलेगा? और उसके बाद फिर उन्होंने लिखा है उन्नीस सौ अस्सी का लगान निर्धारण कहाँ से मिलेगा। अब हो सकता है ये प्रश्न जो है आ, मिला हुआ हो, लिखने में गलती हो, आप क्षमा कीजिएगा। अजय सिंह जी टीचर, आपके प्रश्न में ये भी हम मिला रहे हैं, तो अगर आपका ये प्रश्न सिर्फ फॉर्म एम तक है तो आप आगे का जो दे रहे हैं वो आपके पहले वाले जो थे सूरज कुमार मनेर का प्रश्न हो सकता है, जिनका अभी जस्ट अभी हमने तुरंत उत्तर दिया है, उनका उन्हीं के मान के चलिए। अगर आपका है तो आपका भी सही है, लेकिन मेन प्रश्न हो चाहे आपका हो या उनका हो, उसका उत्तर हम पहले दे देते हैं, तब फॉर्म एम के बारे में बताएंगे। रेंट रसीद का वैल्यू है कि नहीं, ये पूछा गया है सवाल, चाहे तो सूरज कुमार पूछें या अजय सिंह पूछें। तो जान लीजिए रेंट रसीद का वैल्यू है, ऐसा नहीं कि बिना वैल्यू का डॉक्यूमेंट है, लेकिन रेंट रसीद कब्जा का या हकीकत का यानी कि टाइटल का प्रमाण नहीं होता। रेंट रसीद इस बात का प्रमाण होता है कि हम सरकार को लगान दे रहे हैं, हमारे नाम में रसीद है। इसका माने लगाया जाता है कि अगर हमारी ज़मीन है तब ने हम रसीद दे रहे हैं, लेकिन ऐसा कानून में मान्यता नहीं है। ऐसा माना जा सकता है और अलग प्रमाण के साथ मिला करके। तो ये एकदम बेकार कागज़ भी नहीं है और एकदम पक्का कागज़ भी नहीं है, जैसे कोई सेल डीड होता है या गिफ्ट डीड होता है, उस तरह का ये टाइटल डीड नहीं है। दूसरा, आपने लिखा है जो फोर फादर के नाम से जो सेल डीड हुआ है, उस सेल डीड का परचेज का साल नहीं मालूम है, इसीलिए तो हम बता दिए कि इंडेक्स में जाइएगा, अंदाज से साल दो चार पाँच साल दस साल का खोज लीजिएगा, पचास साल सौ साल का भी खोज सकते हैं। तो जितना पैसा लगेगा जिस साल का, हर साल का तीन रुपया चार रुपया पाँच रुपया कुछ प्रति साल निर्धारित दर है, वो दर वहाँ लगेगा, वो आप खोजिएगा तो मिल जाएगा। वो आपके हाथ में बैठ के आराम से खोजिए। किरानी को वहाँ पैसा दीजिएगा तो वो भी खोज के बता देगा, या खाती भी खोज के बता देगा। उसके बाद आगे का प्रश्न है कि उन्नीस सौ अस्सी का लगान निर्धारण कहाँ से मिलेगा। इसका भी हमने व्हाट्सएप पर रिप्लाई दे दिया था, फिर भी आपको एक्सप्लेन कर देते हैं, हो सकता है आप नहीं समझो। जिसके द्वारा, जिस पदाधिकारी के द्वारा लगान निर्धारण किया गया, तो जब ये मालूम है कि उन्नीस सौ अस्सी में लगान निर्धारण हुआ तो ये भी मालूम होना चाहिए किसने निर्धारित किया। अगर अंचल अधिकारी ने किया, डीसीएलआर ने किया या एडिशनल कलेक्टर ने किया, अलग अलग स्थिति में अलग अलग पदाधिकारी आदेश पारित करता है। अंचल अधिकारी के यहाँ भी लोग आवेदन देते हैं, सिंपल रहा रिटर्न जमाबंदी के आधार पर। रिटर्न जमाबंदी में अगर दिया हुआ है, लगान लगा करके लिखा हुआ है, तो लगान निर्धारण के लिए सरकार में अगर नहीं हुआ है पहली बार, तो उसके आधार पर लगान निर्धारण का आवेदन अंचल अधिकारी भी देखता है। अगर कोई बंदोबस्ती के आधार पर आया है, उसका रिटर्न में नाम नहीं है, सेटलमेंट हुक्मनामा वगैरह का कागज़ है, तो वो डीसीएलआर के यहाँ डायरेक्ट दे सकता है, या अंचल अधिकारी के यहाँ देगा तो अंचल अधिकारी उसको डीसीएलआर के यहाँ अपने रिकमेंडेशन के साथ भेजेगा, क्योंकि सक्षम पदाधिकारी डीसीएलआर या एसडीओ या उसके ऊपर का पदाधिकारी होता है। तो जहाँ से लगान निर्धारण का ऑर्डर हुआ है वहीं से नकल मिला। अगर आपको केस नंबर मालूम है तो आसानी होगा, अगर केस नंबर नहीं मालूम है तो उन्नीस सौ अस्सी साल मालूम है तो लगान निर्धारण केस जिस रजिस्टर पर अंकित रहता है उस रजिस्टर का उसको सूट रजिस्टर बोलते हैं। सूट रजिस्टर निकाल करके देखिए, और जो कर्मचारी रहता है ऑफिस में, यानी कि किरानी बाबू, जो सूट रजिस्टर जिसके पास होगा वो देखिए, या वहाँ रिकॉर्ड रूम में होगा सूट रजिस्टर, लगान निर्धारण का रजिस्टर, तो उस रजिस्टर में केस नंबर मिलेगा और केस नंबर चिरकुट में डालिएगा तो आपको ऑर्डर शीट का नकल मिल जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है अविनाश कुमार अरवल, ये बोल रहे हैं कि सर्टिफाइड कॉपी ऑफ रिटर्न मांग रहे हैं तो नहीं दे रहा है, क्या करें। आरटीआई अगर देना, हमने इनको रिप्लाई किया था कि अब आरटीआई से मांगिए, नहीं दे रहा है, तो आरटीआई में किस विभाग से मांगा जाए, तो किस विभाग से मांगा जाए, तो इनको इसमें गलती हुई, इन्होंने फोटोकॉपी भी भेजा है, उसमें इन्होंने लिखा है जो सूचना पदाधिकारी सह जिला पदाधिकारी, तो हो सकता है इनको नहीं मिला होगा, अगर मिल गया होगा तो अच्छी बात है, नहीं मिला होगा तो इसका कारण ये हो सकता है कि हर कार्यालय में एक सूचना पदाधिकारी होता है। तो डीएम के कार्यालय में डीएम चूंकि बहुत बिजी अफसर होता है, वो स्वयं सूचना पदाधिकारी नहीं है, तो आप सीधे लिखिए सूचना पदाधिकारी, बाकी वो कौन सा पदाधिकारी इससे आपको कोई मतलब नहीं। सूचना पदाधिकारी हमेशा बदलते रहता है, जिसको बनाया जाएगा डीएम को अधिकार है जिसको सूचना पदाधिकारी बना दे, या सरकार को अधिकार है कि एक ही बार गजट नोटिफिकेशन में निकाल दे। स्थानीय स्तर पर डीएम बनावेगा या कमिश्नर बनावेगा अपने जिला और कमिश्नरी के अंतर्गत, या पूरे राज्य स्तर पर एक ही बार गजट नोटिफिकेशन निकाल के सरकार बना देगी कि कौन-कौन कार्यालय में कौन-कौन व्यक्ति या किस पद का व्यक्ति सूचना पदाधिकारी होगा। तो आपको सीधे लिखना है सूचना पदाधिकारी और उस कार्यालय का नाम, जैसे सूचना पदाधिकारी अंचल ऑफिस, अंचल कार्यालय अरवल, सूचना पदाधिकारी डीसीएलआर ऑफिस अरवल, सूचना पदाधिकारी एसडीओ ऑफिस अरवल, सूचना पदाधिकारी डीएम अरवल, ऐसे करके देना होगा। ऑफिस का नाम, और सिर्फ ऊपर में सूचना पर ऑफिस का नाम में देना होगा डीएम अरवल, यानी कि समाहरणालय अरवल।
अरवल समाहरणालय या समाहर्ता का कार्यालय अरवल। डीएम पद से नहीं, सूचना पदाधिकारी कम डीएम ने, डीएम सूचना पदाधिकारी नहीं होता है, इसलिए हो सकता है आपको इसी ग्राउंड पर नहीं भी दे। हालांकि ऐसा नहीं है, नियम ये है कि अगर कोई गलत जगह से मांग रहा है तो उसको सही जगह भेज देना चाहिए। और पुराने लोग जो पदाधिकारी लोग हैं जो सही रूप से काम करते हैं, वे लोग जो है गलत आवेदन में लिखा रहता है, अगर रेफरेंस गलत है तो उसको सही जगह भेज देते हैं और रिप्लाई भी दे देते हैं कि आपने गलत दिया है, ये मेरे कार्यालय से संबंधित नहीं है, संबंधित कार्यालय को हम इसको भेज रहे हैं या भेज दिया, कृपया वहाँ संपर्क करें। ऐसा सूचना भी लोग देते हैं। इसलिए आपका प्रश्न का भी हल हो गया। आप उसी के अनुसार से अगर आपको अभी तक नहीं प्राप्त हुआ है तो आप दूसरा आवेदन सूचना अधिकार के अंतर्गत दे सकते हैं। उसके बाद का प्रश्न है, अमृत कुमार रांची से लिखते हैं, you UPSC की तैयारी कर रहे हैं, ये आईएएस अफसर बनने वाले हैं, मेरी सारी शुभकामनाएं आपके साथ है। आपने लास्ट टाइम में पूछा था, यूट्यूब पर पूछा था, उसका पूरा हमने डिटेल जवाब दे दिया है, लेकिन वही प्रश्न फिर व्हाट्सएप पर मिला तो हमको याद पड़ गया। तो इसमें आपने कहा था कि एक डिटेल वीडियो बनाइए छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट पर, और मैंने आपको रिप्लाई भी दिया था कि हम जल्द बनाएंगे, आप इंतज़ार कीजिएगा। मेरा जो लेक्चर आ रहा है वन बाई वन करके देखते जाइए, आपको जल्दी मिलेगा छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट पर और संथाल परगना टेनेंसी एक्ट पर, दोनों पर आपको मेरा मिलेगा लेक्चर मिलेगा। और खरीदारी के बारे में पूछा था कि क्या क्या बात देखना चाहिए, कोई आदमी ज़मीन खरीदना चाहता है तो फिर आप पिछला लेक्चर आप सुन लीजिए, वो आपके नाम से ही जवाब हमने दिया है, आज उसको फिर से बताने की आवश्यकता नहीं है। और उसमें सारा प्रश्न आपका हल कर दिया है मैंने कि किन किन बात का ध्यान रखना चाहिए खरीदारी के पहले। उसके बाद सुरेंद्र जी एडवोकेट हैं त्रिवेणीगंज से, इन्होंने पहले ही बार बार प्रश्न बदलते रहते हैं। पहले रेलवे के ज़मीन का इन्होंने सवाल किया था, जिसका मैंने रिप्लाई दिया था, इनसे कागज़ मांगे थे तो इन्होंने न तो कागज़ दिया न कोई जवाब दिया, चुपचाप बैठ गए। इससे पता चलता है कि ये लोग सिंसियरली नहीं है, जब मन हुआ जो प्रश्न पूछ लिया, ऐसा नहीं है। ऐसा अगर आप सचमुच में प्रश्न का हल चाहते हैं और लाभ उठाना चाहते हैं तो आपको सिंसियरली प्रश्न पूछना चाहिए। खास करके जब आप एडवोकेट हैं तो आपका प्रश्न पूछने में जितना समय लगता है उससे ज़्यादा समय हमको आपका प्रश्न पढ़ने, नोट करने और उसका जवाब देने में लगता है। तो मेरे समय का भी ख्याल कीजिए। अगर मुफ्त सेवा मिल रही है तो उसको मिसयूज नहीं कीजिए और उसको गलत ढंग से आप इस्तेमाल नहीं कीजिए। आप किसी खास उद्देश्य से प्रश्न कर रहे हैं तो उस उद्देश्य की पूर्ति तभी होगी जब आप सही ढंग से सवाल पूछेंगे और जो हम डिमांड करेंगे, जो कागजात मांगेंगे वो आप देंगे, तभी सही जवाब मिलेगा। तब आपने प्रश्न बदल दिया, पर बदल दिया, परवाना के विरुद्ध अपील।
कहाँ करें, इसका भी हमने आपको जवाब दे दिया था। और ये भी कहा था Bihar privilege person home state tenancy act पर मेरा एक स्पेशल लेक्चर है, उस लेक्चर में पूरा डिटेल में बताए हैं कि जब परवाना हो जाता है, ग्रांट हो जाता है, तो उसका अपील का प्रभाव प्रावधान नहीं है, उसका रिवीजन होता है, वो कलेक्टर के यहाँ रिवीजन होता है। इसके बाद का प्रश्न है हर्ष कुमार बख्तियारपुर का। इनका भी प्रश्न बहुत कॉम्प्लेक्स है, बहुत लंबा चौड़ा प्रश्न लिखे हैं, लेकिन फिर से हर्ष कुमार जी आपको हम बता रहे हैं, और शायद व्हाट्सएप पर भी शॉर्ट में हमने रिप्लाई दिया था, लेकिन आप उसके हिसाब से काम नहीं किए। तो हमारा रेलवे का बहुत पुराना अनुभव है, रेलवे का बहुत काम किए हैं, खास करके बिहार से लेकर के बख्तियारपुर से लेकर राजगीर तक का बीबी लाइट रेलवे जो पुराना नाम था, उसके पूरे ज़मीन का हमने कागजात देखा है, उसका पूरा हिस्ट्री हमको मालूम है और उसका बहुत सारा केस किया है, इसलिए हमको सही जानकारी है। लेकिन आज के तारीख में एक भी वकील आपको बिहार में, यानी कि बिहार शरीफ में, पटना में, बाढ़ में कहीं भी नहीं मिलेंगे जो आपको पुराना कागजात के बारे में बता सकते हैं या जानते हैं। आपके प्रश्न करने से हम ये समझे हैं कि आपका ज़मीन रेलवे ने लीज पर लिया था, काफ़ी पुराना समय है, लेकिन आपके पास कोई कागज़ नहीं है और कागज़ लेना चाहते हैं, वो कागज़ कहाँ से मिलेगा और मार्गदर्शन चाहते हैं। तो अगर आपको रेलवे से मुआवजा लेना है या रेलवे से ज़मीन वापस लेना है, ये आपको नहीं पता चला आपके प्रश्न से। और आपका प्रश्न इतना कॉम्प्लेक्स है कि वीडियो पर या यूट्यूब पर या व्हाट्सएप पर आप प्रश्न कीजिएगा तो हम उसका सही उत्तर नहीं देंगे। आपको मेरे पास जो भी कागजात उपलब्ध है उसके साथ आना पड़ेगा। अगर कागजात नहीं उपलब्ध है तो ज़मीन का पूरा विवरण, खाता नंबर, खसरा नंबर, प्लॉट नंबर, दूसरा वो खतियान में किनके नाम से है वो खतियान का नकल, तीसरा अगर खतियान से नहीं है तो किनके नाम की ज़मीन है, उनको कैसे मिला, आपके पिताजी दादाजी कैसे है, आपके ज्वाइंट फैमिली का है कि पर्सनल है, कैसे है, आपका हकीकत कब्जा से संबंधित कोई प्रमाण रहा हो तो वो सब कागज़ ले करके आइएगा, तब आपको बताएंगे कहाँ मिलेगा। ऐसे अभी हम आपको जानकारी प्राइमा फेसी दे देते हैं कि ये बीबी लाइट रेलवे पहले जो था सरकार के अधीन नहीं था, ये पटना डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के अंतर्गत था। तो पटना में पटना डिस्ट्रिक्ट बोर्ड कार्यालय में जाइएगा, बीबी लाइट रेलवे का डिपार्टमेंट उसमें अभी भी अलग है, वहाँ पर आपको कागजात सभी मिल जाएगा। वहाँ पर अगर आपका ज़मीन लिया गया होगा तब बीबी लाइट रेलवे का कहिएगा नक्शा बना था, वो नक्शा दीजिए, और लैंड एक्विजिशन जो हुआ था, लैंड एक्विजिशन का पेपर है वो दीजिए, तो वहाँ पर लैंड एक्विजिशन का रजिस्टर भी मिलेगा, सारा डिटेल आपको मिल जाएगा। आपका ज़मीन मट्टी काटने के लिए लिया गया था, या आपका ज़मीन तालाब बनाने के लिए लिया गया था, या आपका ज़मीन लाइन बिछाने के लिए लिया गया था, किस काम के लिए लिया गया था, ये सब पता चलेगा, वहाँ से पता चलेगा। अगर वहाँ से रेफरेंस मिलेगा तो फिर जाना पड़ेगा लैंड एक्विजिशन डिपार्टमेंट में। तो लैंड एक्विजिशन डिपार्टमेंट में पुराना रसीद और पुराना रजिस्टर वो सब मिले जाएगा। वहाँ पर खसरा रजिस्टर बनता था और वहाँ भी खतियान बनता था, लैंड एक्विजिशन का खसरा रजिस्टर बोलते हैं, उससे पता चलेगा। वहाँ लैंड एक्विजिशन का मैप भी मिलता है, वहाँ से भी पता चलेगा। जब ये पता चल जाएगा तब आपको नकल मिलिए मिलेगा, तब आगे की कार्रवाई आप कीजिएगा। अदरवाइज आप जाइएगा रेलवे के ऑफिस में तो रेलवे के पास कुछ नहीं आज के तारीख। अब बीबी लाइट रेलवे नहीं रहा, अब तो भारत सरकार का रेलवे हो गया, इंडियन रेलवे हो गया। बासठ तिरसठ के बाद छोटी लाइन समाप्त हो गई, तो पटना डिस्ट्रिक्ट बोर्ड ने वो रेलवे की ज़मीन को नीलाम कर दिया था। जो बहुत जगह लोग नीलाम खरीदे हैं, प्राइवेट पार्टी लोग भी खरीदे हैं, तो जो ज़मीन बच गया वो सब रेलवे डिपार्टमेंट को वेस्ट कर गया। तो रेलवे डिपार्टमेंट के पास जाइएगा वहाँ पर, तो रेलवे बीबी लाइट रेलवे उन्नीस सौ साठ बासठ में ख़त्म हो गया और उसके जगह पर नया ब्रॉडगॉज आया। तो ब्रॉडगॉज से संबंधित जो विभाग है, इंजीनियरिंग विभाग, वहाँ जाके पता लगाइएगा। तो शायद अभी रेलवे विभाग में तो दानापुर में जाके आप पता कीजिए, उसका जो डीएस ऑफिस है वहाँ से पता चलेगा। यहाँ नहीं पता चलेगा तो आपको हेड ऑफिस से पता चलेगा, हेड ऑफिस जाना पड़ेगा। यहाँ ज़्यादा मुश्किल है, पहले आप डिस्ट्रिक्ट बोर्ड से समझ लीजिए और ज़मीन का पूरा कागजात, नक्शा, खतियान, ज़मीन का कागजात, रसीद जो भी आपका पुराना है वो सब ले करके मिलिए। तो आगे की कार्रवाई क्या चाहते हैं आप, ज़मीन वापस चाहते हैं या मुआवजा चाहते हैं, ये सब आपको समझना पड़ेगा। और अभी ज़मीन का क्या प्रेजेंट पोजीशन है उसका नक्शा बना करके, एक रफ नक्शा बना करके भी लेकर के आइएगा। आप समय ले लीजिए और किसी समय आ सकते हैं। अभी हाई कोर्ट बंद हो गया, बड़ा दिन का छुट्टी है, तो दिन में किसी भी समय आप समय ले करके आ सकते हैं और सारा कागजात लेके आइए तो आपके समस्या का समाधान हो सकता है। प्रियेश आरा, प्रियेश जी आरा से लिखते हैं, कहते हैं कि हम शॉपकीपर हैं, दुकानदारी करते हैं, गैरमजूरा ज़मीन पर घर है, इनके दादा के नाम से लगान है 1946 के पहले तक का, मालूम नहीं है इनको, लेकिन इनको म्यूनसिपैलिटी का टैक्स कटता है 50 से लेकर के तिरानवे तक का। अब ये कहते हैं कि खास वहाँ रजिस्टर टू में है, वांट्स टू सेल, इस ज़मीन को बेचना चाहते हैं, कैसे बिकेगा? तो अगर आपका किस हालत से कब्जा है, किस स्थिति में कब्जा है, आपको कितने साल के लिए ये खास महाल की ज़मीन है, सेटलमेंट हुआ तो पहले तो सेटलमेंट का कागज़ चाहिए। अगर सेटलमेंट का कागज़ नहीं है तो जिस खतियान में आपका नाम लिखा हुआ वो खतियान आप पूरा अपना कागज़ ले जा कर के किसी वकील को दिखाइए और वहाँ स्थानीय वकील से राय दीजिए। अगर वो नहीं आपको समझा सकते हैं तो आप लेके आइएगा। अब B L R section four अगर आप पढ़े हैं और समझ गए हैं तो उससे आपका समाधान नहीं होगा। इतना आसान नहीं है B L R section four पढ़ करके आप समस्या का समाधान कर लीजिएगा। संभव संभवतः आपके समस्या का समाधान आपके जो स्थानीय वकील हैं उनसे भी नहीं हो। ये चूँकि खास महाल का अलग कानून होता है। खास महाल का माने होता है सरकार के डायरेक्ट कंट्रोल में, यानी कि डीएम के कंट्रोल में ज़मीन होता है। तो जो भी ज़मीन है वो सरकार की ज़मीन है और उसमें जो भी लोग बसा हुआ है सरकार का वो किराएदार है, टेनेंट है। टेनेंट के टेनेंट को बेचने का कोई अधिकार नहीं है। अगर आपको परमानेंट सेटलमेंट हो गया है तभी आप बेच सकते हैं, तो भी आपका टेनेंसी राइट ही बिकेगा, जो अधिकार आपको है वो आपके क्रेता को प्राप्त होगा। अगर परमानेंट सेटलमेंट नहीं है, कुछ खास दिन के लिए तैंतीस साल का, छियासठ साल का या निन्यानवे साल का है, तो वो लीज ही सब होता है खास महाल में। तो पहले तो ये देखना होगा ये ज़मीन खास महाल का है कि नहीं। आप कैसे खास महाल की बात लिखे हैं? अब खास महाल में रजिस्टर टू नहीं होता है, रजिस्टर टू होता है जो बिहार सरकार का होता है। तो दोनों विरोधाभासी है। रजिस्टर टू जो है यहाँ पर अंचल कार्यालय में रजिस्टर टू रहता है, जिसको जमाबंदी बोलते हैं। तो ये जमाबंदी में रजिस्टर टू में नाम होता है सिर्फ खेती के ज़मीन का, मकान का ज़मीन का नहीं। मकान तो होता है बेलगान होता है, और भी शहर के अंदर मकान है उसका रजिस्टर टू में होगा ही नहीं होगा। तो सब विरोधाभासी, आपका प्रश्न ही अपने आप में बहुत भेग या कंफ्यूजिंग या मिसलीडिंग है। इसलिए आप प्रश्न सही से कीजिए या सही जानकारी प्राप्त कर लीजिए या सारा कागजात जुटा लीजिए, जुटा के फिर से वकील के पास जाइए और वकील साहब से बात करवाइए या कागजात लेकर के पटना आइए। ऐसे हल्के में आप चाहिएगा दुकान भी खोले रखें, दुकानदारी ही करें और प्रश्न पूछ के अपना समस्या का निदान कर लें, तो ऐसा हमको नहीं लगता है, इतना आसान आपका नहीं है। आसान प्रश्न रहता तो आसान उत्तर हम दे देते। मेरे हिसाब से ये आसान नहीं है, ये समस्या है आपके सामने। अगर आप सचमुच में बेचना चाहते हैं तो खरीदार पर निर्भर करता है। कोई खरीदार आपसे मांगेगा कि आप टाइटल ऑफ पोजीशन का कागज़ दीजिए, टाइटल ऑफ पोजीशन का क्या कागज़ दीजिएगा। दूसरा, अगर रजिस्ट्री कचहरी में जाइएगा तो वहाँ रजिस्ट्रार खोजेगा up to date rent receipt. Rent receipt आपके पास अगर नहीं है तो भी प्रॉब्लम है। अगर रेंट रिसीट है और खरीदार को ये सब बात नहीं मालूम है तो सीधे लिख दीजिएगा कि मेरा ज़मीन पुश्तैनी है दादा के समय से चला आ रहा है, मेरा कब्जा दखल में है, रसीद कट रहा है, ऐसा कह के बेच दीजिए। खरीदार अगर अंधा है तो ले लेगा तो ले लेगा, अगर समझदार है समझ बूझ कर लेगा तो ले लेगा, आपका काम हो जाएगा। अगर बेचना है तो ज़्यादा चिंता नहीं, अगर बिक नहीं रहा है और बहुत कीमती ज़मीन है, उससे पैसा आपको अच्छा मिलना चाहिए तो आप मेहनत कीजिए, खोजिए, ये सब कागजात लाइए और अच्छे ढंग से इसको आप अनुसंधान करने के बाद पता कीजिए कि खास महाल का है कि नहीं है, किस हैसियत से किस जमींदार ने कब आपके दादा के नाम में बंदोबस्ती किया था, किस स्थिति की उस समय ज़मीन थी, उस समय ज़मीन जो था मकान बना हुआ था या खेती की ज़मीन थी या उस समय भी खतियान में बेलगान दर्ज था, ये सब जानकारी लेना जरूरी है। उसके बाद का प्रश्न है, शंकर कुमार बिहार लिखते हैं। अब बिहार का माने कहाँ, बिहार शरीफ से या बिहार तो वो पूरा बिहार है। खैर, जमीन में हिस्सा इनके चाचा जी बेईमानी कर रहे हैं, पिताजी और चाचा का जमीन था, इजमाल था, जिसमें कि वो जमीन पर बंटवारा करके ज़्यादा जमीन ले लिए हैं, बराबर लड़ाई झगड़ा होते रहता है, मारपीट होता है, थाना पुलिस होता है, बेल करवाते हैं। तो ये झंझट जो झेल रहे हैं आपको, तो हमने व्हाट्सएप पर भी रिप्लाई दे दिया था और कह दिया था कि आपका एकमात्र समाधान है कि आप बंटवारा का मुकदमा कर लीजिए। आप आधा आधी अराजी चाहते हैं तो आधा आधी अराजी होगा। आप पूरा हमने पिछला लेक्चर में भी आपको सब समझा दिया था, इसलिए अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके आगे का प्रश्न है, व्हाट्सएप का सभी प्रश्न समाप्त हो गया। अब आगे का जो प्रश्न है वो प्रश्न आएगा यूट्यूब पर। यूट्यूब पर संजोग पासवान जमुई से लिखते हैं, खतियान का नकल कहाँ से मिल सकता है? खतियान का नकल कलेक्ट्री ऑफिस में जो रिकॉर्ड रूम होता है वही से मिलता है। अगर वहाँ नहीं मिला तो अंचल कार्यालय में भी एक रजिस्टर रहता है खतियान का, वहाँ से भी दे सकता है। कोई कोई व्यक्ति लाते हैं, कोई कहते हैं कि नहीं देता। अगर जायज़ नहीं देगा तो नाजायज़ देगा, नाजायज़ नहीं देगा तो आरटीआई में आप मांग लीजिएगा। आरटीआई में दोनों जगह से मांगिएगा तो आपको मिल सकता है। उसी तरह से शिशिर राठौर लिखते हैं कि वेस्टिंग रिटर्न का नकल कहाँ से मिलेगा। शिशिर राठौर जी, वेस्टिंग रिटर्न पर जमींदारी उन्मूलन वाला लेक्चर है और उसके बाद का कई लेक्चर है, कई बार बताए थे। वेस्टिंग रिटर्न का नकल जो मिलता है कंपनसेशन केस में रहता है वो फाइल। तो जब जमींदार ने वेस्टिंग रिटर्न दिया तो उसी के रिटर्न के आधार पर जमींदार को क्षतिपूर्ति मिला, कंपनसेशन मिला। तो कंपनसेशन मिलने के पहले जमींदार को कंपनसेशन केस का नोटिस जाता था और कंपनसेशन केस में वो जमींदार अपना सबूत पेश करता था, अपना दावा पेश करता था और कंपनसेशन केस में उसका दावा तय होता था। जो प्रक्रिया थी ऊपर या तब उसको अमाउंट तय होता था कि कितना रुपया मिलेगा, या तो नगद मिलता था या मनी ऑर्डर से जाता था या बॉन्ड मिलता था। तो कंपनसेशन क्लर्क खोजिएगा, अंचल में जाके कंपनसेशन क्लर्क होता था, या डीसीएलआर के ऑफिस में या एडिशनल कलेक्टर के ऑफिस में, यानी कि रेवेन्यू जो जिला के अंदर जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में कंपनसेशन क्लर्क का पता कीजिएगा। कंपनसेशन क्लर्क को कहिएगा कि किस मौजा का है, कौन मौजा का थाना नंबर बताइएगा, उस मौजा थाना नंबर का कंपनसेशन केस रजिस्टर निकालिए। कंपनसेशन केस रजिस्टर निकालेगा तो उसमें उस जमींदार का नाम बताइएगा, उसके नाम से कंपनसेशन केस दर्ज होगा। कंपनसेशन केस का नंबर मिल जाएगा रजिस्टर से, तब आप चिरकुट दीजिएगा तो उसी में रिटर्न जमाबंदी मिलेगा। अगर रहेगा अवेलेबल तो मिलेगा, नहीं रहेगा तो नहीं मिलेगा, वहीं से मिलेगा जहाँ भी हो। पहले ही पता करना है, वो ज़्यादातर उम्मीद है कि डीसीएलआर के यहाँ होगा या एडिशनल कलेक्टर के ऑफिस में होगा। अविनाश लिखते हैं बम्भाई से, ये किसान है। इनका कहना है कि फॉर्म एम क्या है और नकल कहाँ से मिलेगा। इस पर भी अविनाश जी पिछला लेक्चर में पूरा डिटेल में बताया है, फॉर्म एम के एल सब के बारे में बताया। आप फिर से पुराना लेक्चर, ज़्यादा पुराना नहीं, तीन चार लेक्चर पहले वाला आप देख लीजिएगा, तारीख सब लेक्चर में दिया हुआ है, तीन चार डेट पहले का लेक्चर देखिए, फिर भी आपको बताते हैं। फॉर्म एम होता है जब कोई ज़मीन का लगान निर्धारण होता है तो लगान निर्धारण के बाद वो लगान के डिटेल्स, रैयत का नाम, पता, ज़मीन का विवरण और लगान का विवरण जिस रजिस्टर पर तय होता है वो रजिस्टर एक छपा हुआ होता है, उसको फॉर्म एम कहते हैं। वो फॉर्म एम जो है बिहार लैंड रिफॉर्म्स रूल्स के अंतर्गत कानून में फॉर्म बना हुआ है। तीन तरह का फॉर्म होता है, के, एल और एम। के फॉर्म वो होता है जब कोई व्यक्ति जमींदार के बंदोबस्ती के आधार पर या जमींदार के वेस्टिंग रिटर्न के आधार पर बिना लगान के जमीन का लगान के लिए आवेदन करता है तो वो फॉर्म के है, उसमें कॉलम भर करके अप्लाई करना पड़ता है। उसके बाद फॉर्म एल होता है, एल पर रेवेन्यू डिपार्टमेंट का आदमी जो रेवेन्यू अफसर होगा या अंचल अधिकारी या डीसीएलआर जिसके यहाँ केस होगा, वो उस पर नोटिस जारी करता है आम जनता को, किसी को आपत्ति हो तो बताइए। अगर कोई आपत्ति दिया तो आपत्ति का सुनवाई होगा, अगर कोई आपत्ति नहीं दिया तो बिना आपत्ति के सुनवाई के ही वो उसका आवेदन स्वीकार करेगा और स्वीकार करने के बाद तब उसका रेंट फिक्स करेगा, यानी कि लगान निर्धारण करेगा। लगान निर्धारण करेगा तो उसको जिस फॉर्म पर लिखेगा उसी फॉर्म को एम बोलते हैं। तो जहाँ से लगान निर्धारण हुआ वहीं से वो फॉर्म एम का आपको नकल मिलेगा, दूसरा जगह से नकल नहीं मिलेगा। फॉर्म एम जो है रजिस्टर पर दर्ज रहता है, वो रजिस्टर अब जलता नहीं है, वो रजिस्टर जरूर होगा। फट फुट गया हो, नहीं मिले या नहीं जानने वाला आदमी है तो नहीं खोजने के लिए बहाना बना सकता है। अगर आपको ऐसे चिटकुट दीजिएगा नहीं मिलेगा तो आरटीआई से पहले पूछिएगा कि क्या फॉर्म एम अवेलेबल है, नाम पता जरूर दीजिएगा। जो आदमी ने लगान निर्धारण कराया है उसका नाम, बाप का नाम, घर का पता और आवेदन देने की तारीख या साल कम से कम जरूर बताइएगा, तब आपको नकल मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। उसके बाद मोहम्मद फखरुद्दीन साहब लिखते हैं विक्रम से, इन्होंने लिखा है कि रेंट इनके पिताजी टेन्योर होल्डर थे, इनके पूर्वज टेन्योर होल्डर थे, इनको ज़मीन का सर्टिफाइड कॉपी रेंट फिक्सेशन का लेना है। इनका रेंट फिक्सेशन का अभी जैसे जवाब दे रहे हैं फखरुद्दीन साहब भी सुन रहे होंगे आप, तो आप इससे आपका भी जवाब कवर कर जाता है। जिस विभाग से आपका रेंट फिक्स हुआ उसी विभाग से आपको नकल मिलेगा। जैसे कि अगर आपको डीसीएलआर ने रेंट फिक्स किया तो डीसीएलआर से मिलेगा, अंचल अधिकारी ने किया तो अंचल अधिकारी से मिलेगा, एडिशनल कलेक्टर ने किया तो एडिशनल कलेक्टर से मिलेगा। अगर आपको कुछ मालूम नहीं है तो तीनों ऑफिस में एक बारी बारी से पता कर दीजिए, किसी एक ऑफिस वाला आपको सही बता देगा। गांव का नाम, तौजी नंबर, थाना नंबर और आवेदनकर्ता जो एप्लीकेशन दिया उसका नाम बताइएगा, उसके आधार पर वो बता देगा। वो जो रेंट फिक्सेशन क्लर्क होता है इसका भी एक अलग रजिस्टर होता है जो रजिस्टर एम कहलाता है। तो रेंट फिक्सेशन रजिस्टर से निकाल करके आपको बता देगा तो आपको नकल मिल जाएगा। उसके बाद है जय नंदन यादव, ये संथाल परगना के रहने वाले हैं। इन्होंने संथाल परगना से संबंधित सवाल पूछा है, परती पतित जमीन की बंदोबस्ती पर पूरा चर्चा करें और वीडियो बनाएं। ठीक है जयनंदन यादव जी, आपका प्रश्न बहुत उचित है, बहुत अच्छा है। परती पतित के बारे में बहुत लोगों को जानकारी नहीं है, वहाँ पर बहुत विवाद होता है संथाल परगना में, और उसकी बंदोबस्ती से संबंधित भी विवाद होते रहता है, आज भी होता है। कर्मचारी पैसा लेकर के उल्टा सीधा कर देता है, बंदोबस्ती जिसको नहीं होना चाहिए उसको कर देता है और जिसको होना चाहिए उसको नहीं करता है। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट विषय है, इस पर अलग से एक हम वीडियो बनाएंगे, जैसे छोटा नागपुर टेनेंसी पर बनाएंगे उसी तरह से संथाल परगना टेनेंसी एक्ट पर। इसके अलावा भी और चीज़ मिलेगा, आप उसको ध्यान से सुनिएगा। तो अगला परती पतित के बंदोबस्ती के बारे में आपको अगले लेक्चर में जानकारी दी जाएगी। उसके बाद है रणवीर मिश्रा, एडवोकेट है, रणवीर मिश्रा एडवोकेट है। इन्होंने पूछा है कि सीपीसी पर अच्छी किताब बताइए।
देखिए, अभी मार्केट में बहुत तरह की किताबें हैं, अच्छी किताब पर मत जाइए। हमारी राय है अच्छी किताब माने कमेंट्री, एक से एक महंगा महंगा सीपीसी पर कमेंट्री आया है, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार तक का किताब है सीपीसी का। उतना महंगा किताब लेके क्या कीजिएगा? आप कहाँ प्रैक्टिस करते हैं? लोअर कोर्ट में करते हैं तो इतना बड़ा किताब लेके क्या कीजिएगा? हाई कोर्ट के वकील को किताब का ज़रूरत ही नहीं है। हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करने वाले लोग को कानून पर मास्टरी करना पड़ता है और अप टू डेट लॉ पढ़ना पड़ता है। तो कमेंट्री बुक उसके लिए है जो कि सेक्शन पढ़ के नहीं समझ सकता है, तो कुछ कमेंट्री से समझने का प्रयास करता है। आप बेयर एक्ट लीजिए, बेयर एक्ट प्रोफेशनल का बढ़िया आता है, प्रोफेशनल का लीजिए, नहीं तो लॉ इन जस्टिस का है, किसी का अच्छा पब्लिशर का लीजिए, उसके ले लीजिए। अभी नया नया दो तीन अच्छा पब्लिकेशन आया है, खोज करके देख करके लीजिए। और ऐसे आजकल अभी नया सीपीसी में देखे हैं कई जगह टाइपिंग मिस्टेक भी है, तो उससे बढ़िया है कि आप भारत सरकार का जो डायलॉग एडिशन है जिसमें हिंदी अंग्रेजी दोनों रहता है, उसका बेयर एक्ट लीजिए, बेयर एक्ट से ही पढ़िए। अगर आपको बहुत इच्छा है, आप सक्षम है, पैसा आपके पास है, तो आप पटना आ करके बुक सेलर के पास, तीन चार बुक सेलर हैं यहाँ पर, प्रीतम लॉ हाउस और आ, कई लॉ हाउस है, उस सब में जा कर के आप देखिए, मल्होत्रा है, प्रीतम है, और एक और है, तीन चार और है, ए I R का भी है, लॉज एंड लॉज है, और एक और है, उसका नाम अभी भूल रहे हैं, बार काउंसिल भवन के पास सब मिलेगा, हाई कोर्ट में मिलेगा, और फ्रेजर रोड में मिलेगा, और एक एन पी सेंटर के आ, में मिलेगा आपको लॉ बुक्स का। तो कई जगह दुकान है, उसमें से आप जा कर के अपने देख देख करके समझ के लीजिएगा। बिना समझे नाम पर कोई बता दे तो किताब मत लीजिएगा, वो सब किताब में ठगा जाएगा। इसलिए अच्छी किताब, अगर आप अच्छा वकील बनना चाहते हैं तो आप बेयर एक्ट पढ़िए, बेयर एक्ट पढ़ने का और समझने का कोशिश कीजिए। और जितना किताब आप पढ़िएगा समझिएगा, उतना जो ज्ञान आपको छः महीना में होगा। मेरा बाईस लेक्चर है सीपीसी पर, आप खोजिए। आप अगर सब्सक्राइब किए हुए हैं तो अच्छी बात है, नहीं किए हुए तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। और आप प्ले लिस्ट में जाइए और प्ले लिस्ट में देखिए सीपीसी पर मेरा टोटल 22 या 27 लेक्चर होगा। शुरू से आप सब लेक्चर सुन जाइए। अगर बाईसों लेक्चर आप सुन करके समझ गए, उसके बाद किताब पढ़िएगा तो आसानी से समझिएगा, और नहीं तो पूरा आपको याद हो जाएगा। इतना आसान तरीका से बताए हैं, ये सभी जुडिशियल अफसर को पढ़ाए हैं, वही लेक्चर है, एकेडमी में दिया हुआ लेक्चर है। वो पढ़ने के बाद आपको सीपीसी पढ़ने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। सीधे आप जो प्रॉब्लम आएगा तो प्रॉब्लम आप खोज लीजिएगा तुरंत, उसका सॉल्यूशन कहाँ मिलेगा सीपीसी में। इसलिए आप किताब पर जो खर्च कीजिएगा उससे ज़्यादा थोड़ा समय खर्च कीजिए। हर लेक्चर आधा घंटा एक घंटा, ज़्यादा से ज़्यादा सवा घंटा का होगा। आप रोज़ सुनते जाइए एक एक करके बारी बारी से। ये छुट्टी का समय है, अभी इसका उपयोग कीजिए, आप सीपीसी पर मास्टरी हासिल कर लीजिए। आप खुद भी हासिल कीजिए और अपने और फ्रेंड को, अपने और कलीग को भी बताइए, प्रोत्साहित कीजिए कि वो भी सुने। उसके बाद एक लिखते हैं at the rate of A V Pratap Singh, ये अपना दिए हैं, ईमेल आईडी दिए होंगे यूट्यूब पर जो भी हो। इनका पूछना है लादावी नामा क्या होता है। हम पहले भी इसका जवाब दिए हैं, अगर पुराना लेक्चर देखिएगा तो उसमें भी मिलेगा। ला दावी दो शब्द से बना हुआ, दावी मतलब दावा करना, किसी चीज़ पर क्लेम करना। जैसे हम कह रहे हैं कि ज़मीन मेरी है, तो मेरा ये दावा है कि ज़मीन मेरी है, ये मकान मेरा है, ये दावा हुआ। और ला दावी मतलब दावा नहीं करना। अगर हम ही कहें नहीं भाई ज़मीन से हमको कोई मतलब नहीं है, तो लादावी हो गया। तो लादावी कब होगा? अगर हमारे नाम में ज़मीन है या हम उस ज़मीन में कब्जा में है, किसी न किसी प्रकार से है, सचमुच में मेरा ज़मीन है भी या हमारा ज़मीन नहीं, हम नाजायज़ कब्जा में है किसी प्रकार, या हमारे नाम में बेनामी कोई खरीद दिया है, तो किसी भी प्रकार से देखने में लगता है कि हम उसके मालिक हैं, तो उसको बोलते हैं ऑस्टेंसिबल ओनर, माने देखने में लगे मालिक लेकिन सचमुच में मालिक नहीं हो। तो ऐसा व्यक्ति अगर कोई कागज़ पर लिख देता है कि इस ज़मीन से हमको कोई सरोकार नहीं है, हम इसके मालिक नहीं हैं, हम इस पर कोई दावा नहीं करते हैं, इसके असली मालिक फला फलाना व्यक्ति है, तो इसी को बोलते हैं लादाबी। लादाबी का मतलब अपना दावा जो अगर होना चाहिए या हो सकता है, वो दावा भी हम छोड़ रहे हैं। अगर मेरा कोई दावा नहीं है तो हम दावा कभी किए ही नहीं, तो लादावी देने की कोई जरूरत है। फिर भी अगर हम लिखते हैं तो हम कह सकते हैं न मेरा कभी था न है न आगे होगा, ये भी लादावी हो गया। तो दोनों तरह से लादावी होता है। अगर सचमुच में किसी का है किसी प्रकार से ऑस्टेंसिबल ओनर या रियल ओनर, तो दोनों जो है अपना लादावी लिख सकता है। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं रिलिंक्विशमेंट डीड या रिलीज डीड भी कहते हैं। इसका मतलब है कि हम किसी प्रकार का दावा इस पर नहीं करेंगे, लेकिन ये डॉक्यूमेंट से कोई टाइटल और पोजीशन नहीं होता है और न समाप्त होता है। लादावी डीड से यही होता है कि जो हम उसमें बयान दे दिए, डीड में जो हम बोले वो मेरा बयान माना जाएगा, मेरा स्टेटमेंट माना जाएगा, वो स्टॉपेल अप्लाई करेगा, उससे हम बंधे रहेंगे उसके खिलाफ। जैसे मान लिया आज हम लादावी लिख देते हैं कि ये ज़मीन मेरी नहीं है, इस पर हम कोई दावा नहीं करते हैं या न करेंगे, और कल किसी प्रकार से झगड़ा हो किसी के साथ तो हम कहें कि नहीं भाई सेल डीड में तो मेरा ही नाम है, तो मेरा ज़मीन है, ये हमारा ज़मीन है, सेल डीड में नाम है, या मेरे नाम से रसीद कट रहा है, या मेरा कब्जा है, हम जोत रहे हैं इस ज़मीन को, तो वो आदमी जो लादावी लिए हुए है, जिसको हमने लादावी कभी लिखा है, उस लादावी के आधार पर हमारा मुंह बंद कर सकता है। तो वो स्टॉपेल के लिए, मुंह बंद करने के लिए लादावी इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन वो हकीकत और कब्जा का कागज़ नहीं है, न उससे हकीकत कब्जा होता है न हकीकत कब्जा समाप्त होता है। अब संतोष अमीन मधुबनी से लिखते हैं, बेलगान जमीन का अगर लगान लगाया जाए तो उससे फायदा या घाटा क्या होगा? फायदा या घाटा तो आदमी के अपने अपने परिस्थिति और समझ से होता है।
इस पर कोई कानून की बात नहीं है। बेलगान ज़मीन है, अगर आपके पास कब्जा में है, अभी कोई प्रश्न हो जाए कि ज़मीन आपका कैसे है, क्या सबूत है, तो आप तुरंत क्या कागज़ दिखा सकते हैं? नहीं दिखा सकते हैं। सरकार भी आपको रैयत नहीं मानेगी। अगर लगान लग रहा है, सरकार लगान ले रही है, तो आपको सरकार तो कम से कम रैयत मान रही है, तो कुछ आगे कुछ कार्रवाई होगा तो लगान लगने से, रसीद रहने से आपको फ़ायदा ही होगा, घाटा नहीं हो सकता। घाटा नहीं हो सकता, फ़ायदा ही होगा। इसलिए हमेशा बेलगान ज़मीन का भी, अगर खेती की ज़मीन है तो हम ज़रूर कहते हैं कि आप उसका लगान निर्धारित करवा लीजिए। अगर मकान है तो कोई ज़रूरी नहीं है। गांव में रहते हैं, गांव में मकान है तो उसका लगान देना कोई ज़रूरी नहीं है। आप शहर में हैं और मकान है तो उसका भी लगान निर्धारित कराना कोई ज़रूरी नहीं। उसके बाद राजेश अरवल से लिखते हैं, बकास ज़मीन है जिसका रसीद भी कट रहा है। इनका प्रश्न है कि जब स्पेशल सर्वे हो रहा है उसमें मेरा रैयती होगा कि नहीं? एकदम ज़रूर होगा। आप बकास ज़मीन आपको कैसे हासिल हुआ ये दिखाइएगा, और कब से रसीद कट रहा है, कैसे रसीद कट रहा है। पहले लगान निर्धारण हुआ, फॉर्म एम बना होगा, तब आपका रसीद कटा। या अगर वेस्टिंग रिटर्न में मालिक ने लिख दिया और लगान उसमें फिक्स कर दिया तो उसके आधार पर आपका पहला रजिस्टर टू बन गया या बुझारत रजिस्टर में नाम आ गया और उसके बाद रसीद कटने लगा, तो ये सब चीज़ दिखाइएगा। और ज़मीन पर अभी आपका कब्जा है और ओरली आप कहिएगा, ज़मीन पर जाएगा वेरीफाई करने सर्वे का पदाधिकारी, फिजिकल वेरिफिकेशन में जाता है, आपका कब्जा देखेगा तो आपको रैयती मान लेगा, आपका रैयती खाता खुल जाएगा। उसके बाद एक लिखते हैं, नाम नहीं लिखे और कहाँ से, वो लॉ एंड ऑर्डर करके यूट्यूब पर भेजे हैं अपना प्रश्न। और प्रश्न भी नहीं है, उनका एक ग्रीवांस है। उनका ग्रीवांस ये है कि आप सिर्फ Land Law रिलेटेड ही लेक्चर वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो हमको इससे क्या फ़ायदा, और हम अब अगर यही लेक्चर वीडियो आप देंगे तो हम अनसब्सक्राइब कर लेंगे। हालांकि इसका जवाब हमने उनको दे दिया था, यूट्यूब पर ही जवाब दे दिया था। अब वो जवाब से संतुष्ट है कि नहीं, जवाब मेरा ये था। अब फिर से हम उस जवाब दे रहे हैं, आप भी सुनिए और सब लोग भी सुनेंगे कि देखिए, हमने कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बनाया है कि हम सिर्फ Land Law पर ही लेक्चर देंगे। चूँकि Land Law सबसे कॉम्प्लेक्स है और इसके जानकारों की कमी है, और जब से हम पढ़ा रहे हैं जुडिशियल एकेडमी में तो जजेज लोग भी बराबर Land Law से ही सवाल पूछते रहे, और जो वकील लोग हमसे जुड़ते गए, मिलते गए लेक्चर के दौरान, वो लोग भी या प्रैक्टिस के दौरान लोअर कोर्ट में, हाई कोर्ट में, वो सब सवाल का जवाब हमसे पूछने आते हैं, या पुराने डॉक्यूमेंट्स उर्दू फारसी में रहते हैं उन लोग के बारे में पूछने आते हैं, सब लैंड से संबंधित आता है, या डीड वगैरह नहीं समझ में आता है, लोग पूछने आते हैं। तो इससे है कि यूट्यूब पर भी जब मेरा लेक्चर लोग सुनने लगे तो हर आदमी को ज़मीन से कोई ना कोई प्रॉब्लम है, किसी तरह का झंझट चल रहा है, तो ज़्यादातर प्रश्न लोग लैंड से ही पूछ रहे हैं। इसलिए जो मेरा क्वेश्चन एंड आंसर सीरीज चल रहा है वो land law related question answer series है। लेकिन आप देखे होंगे कि उसके अतिरिक्त भी लोग प्रश्न पूछ रहे हैं, इसलिए हम इनको भी लॉ एंड ऑर्डर साहब को भी हमने रिप्लाई कर दिया है कि आप जिस विषय का चाहे वो आप प्रश्न पूछ सकते हैं, हर व्यक्ति को छूट है। आप हिंदू लॉ से पूछिए, मोहम्मदन लॉ से पूछिए, ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट से पूछिए, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट से पूछिए, लैंड इंक्रोचमेंट एक्ट से पूछिए, जिससे पूछिए आप किसी भी एक्ट से पूछ सकते हैं। इनकम टैक्स, सेल टैक्स और इंडस्ट्री लॉ छोड़ करके सिविल, क्रिमिनल, रेंट, रेवेन्यू, ये चार सिविल, क्रिमिनल, रेंट, रेवेन्यू का जो है ये सब रेंट एक्ट जो होता है, बीबीसी एक्ट वगैरह, रेंट कंट्रोल एक्ट होता है, ये सबसे संबंधित जितने भी आपके प्रश्न हैं आप पूछ सकते हैं और उस सब पर मेरा लेक्चर भी अवेलेबल है। और अदर लोकल एक्ट्स, बहुत सारे लोकल एक्ट्स हैं जिससे भी आप पूछ सकते हैं। हिंदू सक्सेशन एक्ट का पूछ सकते हैं, हिंदू माइनॉरिटी गार्जियनशिप एक्ट का पूछ सकते हैं, बहुत सा टेक्निकल टेक्निकल लॉ है जिस पर आप पूछ सकते हैं। बैंकिंग लॉ का पूछ सकते हैं, कंज्यूमर लॉ का पूछ सकते हैं, जिस तरह का भी आप पूछना चाहिए पूछ सकते हैं, हम सबका जवाब देंगे। ये इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप land law question answer series चल रहा है इसी का सवाल पूछिए। हाँ, अगर वो बहुत सारा सवाल जवाब हो जाएगा, जमा हो जाएगा दूसरे एक्ट का, तो उसका एक अलग सीरीज बना देंगे। अगर लैंड लॉ के लेक्चर में बीच में एगो मान लिया अभी कोई हिंदू लॉ का रहता तो इसी लेक्चर में हम उसको भी जवाब देते। इसलिए आप सब्सक्राइब करें ना सब्सक्राइब करें ये आपकी मर्जी है। आप वीडियो सुने ना सुने आपकी मर्जी है। सुन करके भी आप इसको अनसुना कर दें आपकी मर्जी है। सुन करके भी नहीं समझे आपकी मर्जी है। और सुन के समझ के भी इसको इस्तेमाल नहीं करें, जो हम राय देते हैं उसको नहीं माने तो आपकी मर्जी है। इसमें मेरा कुछ लेना देना नहीं। हम तो सेवा भाव से अपना इतना समय बर्बाद करते हैं, आप लोग का ज्ञान वर्धन करते हैं। आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाइए तो हमको खुशी होगी, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और सब्सक्राइब करें तो हमको खुशी होगी, और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और प्रश्न पूछें तो हमको खुशी होगी। आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त करते हैं। आज ये सूचना के साथ कि सभी श्रोताओं से अनुरोध है कि जब चाहे जिस तरह का प्रश्न चाहें वो सटीक पूछे और सही प्रश्न पूछे, और ऐसा प्रश्न पूछे जो वेग नहीं हो और बहुत कॉम्प्लिकेटेड और कॉम्प्लेक्स नहीं हो, और जिसमें केस चल रहा हो या केस चलने की संभावना हो और कुछ कागजात देखना हो, कृपया वैसा प्रश्न पूछने में अवॉइड करें। और अगर वैसा प्रश्न पूछते हैं तो अपने वकील से मिल करके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करके सीधा सीधा प्रॉब्लम ही अपना पूछें, प्रॉब्लम शॉर्ट में पूछें, और नहीं तो फिर आप मेरे से संपर्क करें, ऑनलाइन संपर्क करके ऑनलाइन हमसे ओपिनियन लें, और फीस दें, या अगर ऑनलाइन ओपिनियन नहीं लेते हैं तो आ करके कागजात के साथ आके मिले, फिजिकल मिले, तब आप काम कराएं तो आपका काम होगा। ऐसे कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं, दो चार प्रश्न ऐसे हर बार होते हैं जिसका समाधान ऑनलाइन ही हो सकता है या आप फिजिकल कंसल्टेशन से हो सकता है, लेकिन कागजात जब उपलब्ध रहेगा तभी हो सकता है। तो यही सूचना के साथ आज हम अपना लेक्चर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।